जैसे जो हमारा ये मन होता है, ये शांत क्यों नहीं हो पाता है? कि मन इतना विचलित क्यों रहता है, एक बेचैनी सी अंदर क्यों रहती है? कुछ भी ऐसा काम करें तो ऐसी संतुष्टि सी महसूस नहीं हो पाती है। तो ऐसा क्या काम किया जाए कि जिससे हमें शांति मिले या जिस काम को करके हमारा मन थोड़ा शांत हो जाए? तो ऐसा कुछ तरीका है मन को शांत करने का?
जैसे आपने पूछा कि ऐसा कौन सा काम किया जाए तो काम करके शांति नहीं मिलेगी, शांत मन से काम किया जा सकता है। यानी काम ही उस व्यक्ति को करना चाहिए कायदे में जिसका मन शांत हो। जिसका मन शांत नहीं है उसे तो खाना भी नहीं बनाना चाहिए, जिसका मन शांत नहीं है उसे तो पढ़ाई भी नहीं करनी चाहिए, जिसका मन शांत नहीं है वो तो जो भी काम करेगा तो वो गलत ही करेगा। शांत अशांत मन से वो जिम चला जाए तो उसका मन वहाँ लगेगा ही नहीं, तो वहाँ पर उससे गलतियाँ होंगी, उसको नुकसान होगा। तो कोई भी काम करके मन शांत नहीं हो सकता है, मन शांत होके हर काम हो सकता है। तो पहला काम है मन शांत कैसे हो। और तो इसके लिए हमें जानना पड़ेगा ये मन अशांत होता क्यों है, मन अशांत क्यों होता है। वो काम यदि हम छोड़ दें, वो काम अगर हम ना करें तो मन शांत हो जाएगा। मन शांत करने के लिए अलग से कोई काम करना ही नहीं पड़ेगा। जैसे कोई कहने लग जाए कि भाई घर में जो कूड़ा है इसे साफ कैसे करें, तो पहले तो कूड़ा आया है ना, तब साफ करने की ज़रूरत पड़ रही है। अब हम अगर कह दें कि भाई इसमें झाड़ू लगाया करो, ठीक, तो झाड़ू लगाने के बाद वो कूड़ा जो आ रहा है वो तो कंटिन्यू है, वो तो आता ही रहेगा, तो बार बार झाड़ू लगाना पड़ेगा, बार बार झाड़ू लगाना पड़ेगा। और अगर हमें ये पता चल जाए कि भाई ये बताइए कि ये जो कूड़ा साफ करने की बात आ रही है, ये कूड़ा आया कहाँ से, ये प्रॉब्लम आ कहाँ से रही है, तो बोले साहब ये कूड़ा वहाँ से आता है। तो क्या ऐसा हो सकता है कि कूड़ा ना आए? बोले हाँ ये भी हो सकता है। तो कूड़ा आना ही बंद, तो फिर सफाई करना बंद। तो ऐसे ही मन में यदि जो भावनाएँ ऐसी आ रही हैं कि जो हमारे मन को अशांत कर रही हैं, हमारी शांति छीन रही हैं, हमारे मन में प्रॉब्लम खड़ी कर रही हैं, वो भावनाएँ आनी बंद हो जाए तो प्रॉब्लम ही समाप्त हो जाए। अब भावनाएँ आती कहाँ से हैं और क्यों आती हैं ये देखें। तो ये आती हैं बचपन से, जब हमारा पालन पोषण होता है और हमारी जो पढ़ाई होती है वो इसके लिए ज़िम्मेदार है। हमारे मन को, शांत मन को अशांत करने के लिए वो जो मेथड है वो ज़िम्मेदार है। पढ़ाई करने का मेथड, बात करने का मेथड, सोचने का मेथड, समझने का जो मेथड है, जो तरीका है, वहाँ पे प्रॉब्लम है।
वहाँ पर सबसे बड़ा प्रॉब्लम जो बड़े स्केल पर दिखता है वो दिखता है पढ़ाई में। आपने देखा होगा जो छोटा बच्चा होता है वो अपने खेल से संतुष्ट होता है, भोजन से संतुष्ट होता है, बढ़िया नींद में सोता है और देखो हंसता हुआ सोता है, है ना? तो कितना खुश रहता है वो, खेलते हुए भी खुश रहता है। लेकिन जैसे ही वो स्कूल में जाता है, जैसे ही उसके ऊपर पढ़ाई का बोझ आता है, सब लोग पढ़ाई को बोझ शब्द जोड़ दिया गया है, पढ़ाई माने बोझ, सबको पता है पढ़ाई माने बोझ। तो भाई बोझ किसी के ऊपर आएगा तो अशांत तो होगा ही, ठीक। तो अब शरीर का बोझ है, किसी ने घास का गट्ठर ऊपर रखा है, लकड़ी का गट्ठर रखा है, उतार के फेंक दिया, चलो भाई शांति मिल गई। अभी वो दिमाग में पढ़ाई का बोझ तो उतरता ही नहीं, एक बार अगर चढ़ गया तो। ये सबसे बड़ी समस्या की जड़ है, अशांत मन की स्टार्टिंग है ये। तो वहाँ पर पहला प्रॉब्लम क्या है? पहला प्रॉब्लम है कि हमको ये जो मन है इसको शांत करके कैसे पढ़ाई हो, इसका मेथड नहीं पता। तो इसमें दो बदलाव करने पड़ेंगे। पहला बदलाव करना पड़ेगा कि हम पढ़ाई के मेथड को बदल दें। उसको कैसे बदलें कि जिस तरीके से कोई भी थ्योरी शब्दों में होती है, शब्द हमें समझ में नहीं आते, उसको हम पिक्चर में बदल लें, यानी पिक्चर बना लें, चित्र बना लें। तो बच्चे अगर चित्र बनाएं तो आप देखेंगे शांत मन से चित्र बनाते हैं। वो चित्र बनाने में शांति आएगी, शांत होगा मन। उससे कहो बेटा चित्र बनाओ, वो शांत मन से बनाएगा। आपने देखा होगा जितने भी आर्टिस्ट हैं वो बड़े शांत मन से चित्र बनाते हैं। किसी से कहो बेटा शांत मन से पढ़ो, ये पॉसिबल नहीं है साहब कि शांत मन से रटो, शांत मन से याद करो, शांत मन से रिवीजन करो। नो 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 नो, ये तो अशांत हो गया सारा का सारा। ये सुनते ही कि मुझको याद करना पड़ेगा, क्योंकि शब्द माइंड में रहते नहीं है, माइंड में उसको समझ में आएंगे नहीं, इसलिए वो अशांत हो गया। अब अशांत मन से पढ़ेगा, अशांत मन से याद करेगा, अशांत मन से रट्टा लगाएगा, रिवीजन करेगा। तो ये हमने मेथड ही गलत दे दिया उसको। तो हम क्या कहें, बेटा ये जो भी कुछ आप इसमें लिखा है उसको चित्रों में बदलो। चित्रों में बदलेगा तो शांत हो जाएगा। हाँ बदलेगा, हाँ बदल लूँगा। बचपन में, बचपन की बात हो रही है, बड़ों से कहोगे तो तो उनसे बदला ही नहीं जाएगा। क्यों? क्योंकि उनकी शांति तो छिन चुकी है ना। तो तरीका वही है, उनको चित्र ही बनाने होंगे, चित्र ही बनाने होंगे, क्योंकि पूरी दुनिया चित्र से बनी हुई है। उनको इमेज ही बनानी होगी, चित्र अलग-अलग ही बनाने होंगे, नहीं तो वेव बन जाएगी, वेव बन जाएगी तो फिर भावनाएं आ जाएंगी, भावनाएं बन जाएंगी तो फिर मन अशांत हो जाएगा। अशांत मन का मतलब है मन में बहुत सारी भावनाओं का जमावड़ा चलना, तो उसको अलग-अलग करना होगा चित्र बनाकर। तो जो भी पढ़ाई हम कर रहे हैं उसके चित्र हम बना लें, एक। और दूसरी बात, उस पर हम प्रश्न बनाएं, प्रश्न बनाकर हम उन पिक्चर को अलग-अलग कर सकते हैं। ये तो एक पढ़ाई का तरीका बदल लें। और दूसरा तरीका क्या बदलें, कि स्कूल में पाँच से सात सब्जेक्ट, आठ सब्जेक्ट एक दिन में बच्चा पढ़ता है और सारे सब्जेक्ट पढ़ता है वो अधूरे, सारे चैप्टर पढ़ता है अधूरे, और अधूरा ज्ञान खतराए जान। वो खतराए जान क्या है? अशांत मन। तो वहाँ खतरा पैदा हो जाता है। अभी मैथ उसको थोड़ा सा समझ में आने ही वाला था, इतने में चालीस मिनट में बैल लग गई। और फिर वो हिंदी का सब्जेक्ट शुरू हो गया, वहाँ पर मैम ने थोड़ा सा समझाया उसको, इतना समझ में अभी वो आने ही वाला था कि मैथ और हिंदी मिक्स हो गई, फिर बैल लग गई, फिर चालीस मिनट के बाद फिर साइंस समझाने के लिए तैयार किया गया उसको समझने के लिए, फिर साइंस थोड़ा सा समझाया गया, फिर एस एस टी समझाया गया, फिर उसको पाँच छः सब्जेक्ट में वो पजल हो जाता है क्योंकि सारी चीज़ें मिक्स हो गई, कोई भी चीज़ उसको कंप्लीट समझ में नहीं आई। माइंड कहता है मुझे कुछ भी काम करवाओ लेकिन कंप्लीट कराओ। कंप्लीटनेस माइंड को पसंद है। माइंड की जो असली चीज़ है वो है कंप्लीट, और अधूरापन इसके लिए खतरा है। तो अधूरा काम, कोई भी अधूरा पढ़ाई, अधूरा टॉपिक नहीं होने चाहिए। इसका क्या तरीका है, फिर क्या करें? तो एक दिन में दो सब्जेक्ट पढ़ाए जाएं, केवल दो, एक इंटरवल से पहले, एक इंटरवल के बाद। एक टॉपिक अच्छे से पढ़ाया जाए, दो टॉपिक अच्छे से पढ़ाया जाए, उतने ही पढ़ाया जाए जितना कंप्लीट हो जाए। और दो ही सब्जेक्ट में उसको होमवर्क दिया जाए, और वो भी पिक्चर्स बना करके और क्वेश्चंस बना करके वो बना के लाए, अच्छे से बना के लाए। इससे क्या होगा, वो सब्जेक्ट बहुत तेज़ी से कंप्लीट हो जाएगा। एक महीने में अगर दो सब्जेक्ट होते हैं तो दो महीने में चार हो गए, चार महीने में आठ सब्जेक्ट हो गए, छः महीने में हो गए, आठ महीने में हो गए, साल भर से पहले ही ख़त्म हो जाएगा। सही तरीका कभी भी गलत नहीं हो सकता, गलत तरीका ही गलत होता है। आठ सब्जेक्ट में उसे कुछ समझ में नहीं आता, बार बार कराना पड़ता है, तो उसको बंद कर दिया जाए, दो सब्जेक्ट कराए जाए, एक इंटरवल से पहले एक इंटरवल के बाद, करा के देखें आप। और जिन सब्जेक्ट को कराया गया है उसी के आप टेस्ट लें, कहाँ प्रॉब्लम है, सारे सब्जेक्ट हो जाएंगे। और हाँ, इसमें रिवीजन की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि पढ़ना और पिक्चर्स बनाना, पिक्चर जो बच्चा बनाएगा उसे कंप्लीट समझ में आ जाएगा, क्वेश्चन बनाएगा उसको डीपली समझ में आ जाएगा। ये कर सकते हैं। अब बात आती है, ये तो बच्चों के लिए हो गया, अब बात आती है बड़ों के लिए। बड़े क्या करें, तो उनको क्या करना पड़ेगा, आज से पहला दिन जो यस्टरडे गया है उसमें उन्होंने जो भी काम सुबह से शाम तक किए हैं, यानी एक दिन जस्ट पहले वाले दिन में बीस से पच्चीस टॉपिक वो लिख लें कि मैंने सुबह में उठा, फिर मैंने ये किया, फिर मैंने ये किया, फिर मैंने ये किया, ये किया। सेंटेंस लिख लें, बीस से पच्चीस सेंटेंस याद कर करके लिखें, दस सेंटेंस याद आएंगे, पंद्रह आएंगे, नो प्रॉब्लम, लिखें। और उस पर फिर प्रश्न बनाएं उस सेंटेंस पर कि मैं कितने बजे उठा, क्या मैं और जल्दी उठ सकता था, क्या मुझे जल्दी उठना चाहिए था, या मैं सही टाइम पर उठा। इस निष्पक्ष भाव से एक एक सेंटेंस पर तीन से चार क्वेश्चन बना लें। तो अगर पच्चीस सेंटेंस हैं तो सौ क्वेश्चन बन जाएंगे। अब उसको आप ऐसे ही छोड़ दीजिए, आपके मन, आपका जो मन है उसको ये क्लियर समझ में आ जाएगा कि कौन सा काम मैंने अधूरा किया, कौन सा काम मुझे छोड़ना है। आपका चेतन मन जो है विकसित होने लग जाएगा। चेतन मन अंदर की पूरी सफाई कर देगा, वो उन फाइलों को डिलीट करना चालू कर देगा आपका ऑनलाइन चलता है ना मन, तो इसमें फाइलें चलती हैं, तो जो अधूरी फाइलें हैं तो वहाँ पर वो जा करके देखेगा कि कौन सा फाइल अधूरी है, तो या तो उसको पूरी करूँ या मैं डिलीट करूँ, दो काम करेगा वो। तो उसको पहले पूरा करेगा, नया काम लेने से पहले, नया काम करने से पहले पुराना मसले निपटाएगा वो। तो हमें परेशानी वर्तमान से नहीं है, हमें पर, परेशानी है पास्ट से, हमें परेशानी है पुराने अधूरे कामों से, पुराने वादों से, पुराने कामों से, जो हम करना चाहते थे, जो हमारी आकांक्षाएं थी, जो हमारी इच्छाएं थी, जो हमने अपने आप से वादे किए थे, वो अधूरे पड़े हैं। वही हमारे ऊपर बार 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 प्रेशर बनाते हैं, वो कब करोगे, वो कब करोगे, वो कब करोगे, वो कब करोगे, वो समस्या की जड़ है। तो इसलिए हमें पीछे जा करके हम जस्ट एक दिन पीछे जाएं तो फिर हमें पीछे जाना आ जाएगा। तो 20 से 25 हम सेंटेंस बनाकर उन पर अगर प्रश्न बनाएं तो हमारा चेतन मन ढूंढ लेगा कि कौन-कौन से काम अधूरे हैं, उसमें हम दो काम कर सकते हैं, या तो उस काम को छोड़ देंगे और या फिर उसको पूरा करेंगे। दोनों में ही ज़ीरो हो जाएगा, या तो हंड्रेड हो जाए या ज़ीरो हो जाए, यानी ख़त्म कर दे, डिलीट कर दे तो ज़ीरो, और अगर हमने हंड्रेड कर दिया, कंप्लीट कर दिया तो भी वो ज़ीरो हो गया। यानी हम ज़ीरो पे यानी शून्यता पे ही शांत रह सकते हैं, बीच में शांति का कोई प्रावधान नहीं है। किसी पर हम डिपेंड तभी होते हैं, हम शांति ही ढूंढते हैं, उसी को हम आनंद भी कहते हैं कि हम यदि ऐसा काम कर लेंगे तो हमें शांति मिल जाएगी, हम उससे दोस्ती कर लेंगे तो शांति मिल जाएगी, हम उससे प्यार कर लेंगे तो शांति मिल जाएगी, हम वहाँ घूमने चले जाएंगे तो शांति मिल जाएगी। यानी शांति हम बाहर ढूंढ रहे हैं, बाहर शांति है नहीं, अंदर शांति है। शांति शून्यता से मिलेगी। जो काम आपने अधूरे किए हुए हैं उन्होंने ही शांति छीनी होती है। अगर वो अधूरे काम हम पूर्ण कर दें या हम ज़ीरो कर दें तो फिर अंदर हमारे शांति आ जाएगी, तो फिर बाहर हर काम में हमें शांति ही नज़र आएगी, फिर हमें अलग से शांति ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ये इसका फार्मूला है।